C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब का सातवां सबक, बिन बोले बात। सफ़ा नंबर तिरतालीस। चुप तुम रहो, चुप हम रहें। चलो एक खेल खेलें। इस खेल में सबको बगैर बोले अपनी बात दूसरों तक पहुंचानी है। सभी बच्चे साथ साथ का ग्रुप बना लो। इस खेल में तुम्हारी टीचर सभी ग्रुप को कागज़ की एक एक पर्ची देंगी। हर पर्ची पर कुछ लिखा होगा। सभी अपने अपने ग्रुप में पर्ची पढ़ेंगे। सभी ग्रुपों को अपनी अपनी पर्ची के मुताबिक खामोश ड्रामा तैयार करना है। इस बात का ख्याल रखना है कि बगैर बोले ही सभी को अपनी बात दूसरों तक पहुंचानी है। तुम्हें अपने चेहरे और जिस्म की हरकतों से अपने मतलब को अदा करना है। जब सबका ड्रामा तैयार हो जाए, तब सभी ग्रुप बारी बारी आएँ और सबके सामने अपना खामोश ड्रामा पेश करें। सभी देखने वालों को ये बूझना है कि ड्रामे में क्या हो रहा है। कैसा लगा ये खेल? क्या बगैर बोले एक्टिंग करने में दिक्कत आई? अगले सफ़े पर दी गई तस्वीर को देखो। तस्वीर में बच्चे एक दूसरे से इशारों में बातें कर रहे हैं। क्या तुमने कभी किसी को इशारों से बात करते हुए देखा है? लोगों को इशारों में बात करने की ज़रूरत कब पड़ती है? जिन वाक़यात और सूरत हाल को बच्चे बखूबी समझ सकें और उनसे ख़ुद को वाबस्ता महसूस कर सकें, उनका इंतखाब करें, ताकि बच्चे उन्हें बेहतर तरीके से ड्रामे की शक्ल में पेश कर सकें। सफ़ा नंबर चवालीस। इस सफ़े पर दो बच्चों की तस्वीर दी गई है, जिसमें दोनों आपस में इशारों से बातचीत कर रहे हैं। हम में से ज़्यादातर लोग सुन और बोल सकते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सुन और बोल नहीं सकते। ऐसे लोग इशारों से बातें करते हैं। ऐसे लोग दूसरों की बातें उनके होठों को देखकर समझते हैं। हम सब भी तो सब कुछ नहीं कर पाते। हम में से कोई गाता अच्छा है तो कोई नज्म अच्छी लिखता है। कुछ बच्चे ठीक से पेड़ पर चढ़ जाते हैं तो कुछ तेज दौड़ते हैं। कोई तस्वीर अच्छी बनाता है तो कोई सुर में गाता है। हम सब अपनी तरह से ख़ास हैं, लिहाजा स्कूल में हम एक दूसरे से सीख सकते हैं।
सबकी तरह जो बच्चे सुन बोल नहीं सकते, वो भी स्कूल जाकर पढ़ते लिखते हैं। उन बच्चों को स्कूलों में इशारों की ज़बान सिखाई जाती है। आओ अब एक बच्ची के बारे में पढ़ें जो सुन नहीं सकती, फिर भी वो बच्ची बहुत कुछ कर पाती है। सफ़ा नंबर पैंतालीस। मेरी बहन सुन नहीं सकती। मेरी एक बहन है। मेरी बहन सुन नहीं सकती। मेरी बहन अनोखी है। बहुत कम लोगों की बहनें ही मेरी बहन की तरह होंगी। मेरी बहन पियानो बजा सकती है। वो पियानो के सुरों को महसूस कर सकती है। वो उंगलियों से छूकर पता कर लेती है कि रेडियो चल रहा है या बंद है। कूदने, उछलने और कलाबाजियाँ लगाने में उसे बहुत मज़ा आता है। मेरी बहन अब मेरे ही स्कूल में जाने लगी है। वैसे माँ उसे घर पर बोलने की और होठ पढ़ने की ट्रेनिंग देती हैं। क्लास में टीचर और दूसरे बच्चे मेरी बहन के कहे सभी लफ्ज़ों को समझ नहीं पाते। वो जो कुछ कहना चाहती है, उसे वो अच्छी तरह नहीं कह पाती है। कल मैंने धूप का चश्मा पहन रखा था। उसका फ्रेम काफ़ी बड़ा था। उसके कांच भी एकदम काले थे। जब मैं बोल रही थी तो मेरी बहन ने मुझसे चश्मा उतारने को कहा। मेरी भूरी आँखें उसकी भूरी आँखों से न जाने क्या क्या कहती हैं। जीन वाइट हाउस पीटरसन की नज्म से कुछ अक्तबास। मतरजम अरविंद गुप्ता। यहाँ दो बच्चियों की एक तस्वीर दी गई है, जिसमें एक बच्ची दूसरी बच्ची की आँखों में देख रही है। इस कहानी के हवाले से ये गुफ्तगू हो सकती है कि हम सब में मुख्तलिफ़ किस्म की सलाहियतें होती हैं। बच्चों के तजुर्बात को शामिल करते हुए इस मौजू पर हसासियत बढ़ाई जा सकती है। सफ़ा नंबर छियालीस। हम अपनी आँखों से बहुत कुछ कहते हैं। छोटे बच्चे तो बोलना सीखने से पहले ही कितना कुछ कहते हैं। चेहरे से, हाथों से वो कितना कुछ समझाते भी हैं। इस सफ़े पर दो बच्चों की तस्वीर दी गई है। पहले बच्चे की शक्ल से अंदाज़ा होता है कि वो खुश है। दूसरी बच्ची की तस्वीर में ये दिखता है कि वो बच्ची उदास है।
चेहरा है आईना। अपने Aas Pass के किसी छोटे बच्चे, करीबन छह से आठ माह तक के, को देखो। वो अपनी बात का इजहार कैसे करते हैं। तुम सोच रहे होंगे कि ये कैसे चेहरे हैं। ना उनमें आँखें हैं, ना नाक और ना ही मुँह। ये सब तो तुम्हें बनाना है, लेकिन साथ में जो लिखा है उसे पढ़कर। इस सफ़े की दाईं जानिब एक लड़के की तस्वीर दी गई है, जो अपने गाल पर हाथ टिकाए हुए बैठा है। ये आफताब है। इसका पसंदीदा खिलौना गिरकर टूट गया है। वो उदास है। कैसा होगा इसका चेहरा? सफ़ा नंबर सैंतालीस। सफ़े की दाईं जानिब एक लड़की की तस्वीर है, जो अपने दोनों हाथ आपस में जोड़े हुए खड़ी है। ये जूली है। कल ही इसकी छोटी बहन पैदा हुई है। वो बहुत खुश है। उसका चेहरा बनाओ। सफ़े की बाईं जानिब एक खातून की तस्वीर है, जो अपनी कमर पर हाथ टिकाए हुए हैं। ये यामिनी की माँ है। आज यामिनी ने जब बावर्ची खाने में अचार की शीशी निकाली, वो गिरकर टूट गई। उसकी माँ का चेहरा बनाओ, जिससे उनके तासुरात ज़ाहिर होते हैं। सफ़े की दाईं जानिब एक लड़की की तस्वीर है। ये रिहाना है। रिहाना को कुत्तों से बहुत डर लगता है। वो खेल रही थी, अचानक उसके सामने एक कुत्ता आ गया। कैसा दिख रहा होगा रिहाना का चेहरा। बच्चों को अपने जज्बात व एहसासात को मुख्तलिफ़ तरीक़े से बयान करने की रविश की हौसला अफजाई करें। इससे उनकी तख्लीकी इजहार की सलाहियत में इजाफ़ा होगा। सफ़ा नंबर अड़तालीस। चेहरे को देखकर हमें पता चल जाता है कि कौन खुश है, कौन उदास है और कौन गुस्से में है। तुम्हारे साथ कभी ऐसा हुआ है कि तुमने कोई शरारत की हो और माँ को तुम्हारा चेहरा देखकर ही पता चल गया हो? नाच के ज़रिए भी हम अपनी बात दूसरों तक पहुँचा सकते हैं। नाच में एहसासात को बताने के लिए इशारों और चेहरे के उतार चढ़ाव का इस्तेमाल करते हैं। इन्हें मुद्राएँ और भाव कहते हैं। नीचे तस्वीर में नाच की कुछ मुद्राएँ दी गई हैं। नाच की कुछ मुद्राएँ तुम भी सीखो और करके देखो।
इस सफ़े पर चार मुख्तलिफ़ तस्वीर हैं। पहली तस्वीर में हाथ की पाँचों उंगलियों को ऊपर की जानिब उठा हुआ बंद दिखाया गया है। दूसरी तस्वीर में हाथ की पाँचों उंगलियों को फूल की शक्ल में खिला हुआ दिखाया गया है। तीसरी तस्वीर में हाथ के अंगूठे और छोटी उंगली को खड़ा और बाकी तीन उंगलियों को आधा झुका हुआ दिखाया गया है। चौथी तस्वीर में एक हाथ को दूसरे हाथ पर रखा हुआ दिखाया गया है और दोनों अंगूठों को इर्द गिर्द से निकाला गया है। सफ़ा नंबर उनचास। तस्वीर को देखकर अंदाज़ा लगाओ, अपनी कहानी बनाओ और अपने साथियों को सुनाओ और उनसे बातचीत करो। तस्वीर नंबर एक। इस तस्वीर में एक दरख्त की शाख पर गिलहरी नाच रही है। तस्वीर नंबर दो में एक गिलहरी कड़ाही में कुछ पका रही है। तीसरी तस्वीर में एक कौवा और एक कोयल चावल के कुछ दाने चुग रहे हैं। वहीं चूहों की फौज भी उसके गिर्द आ रही है। इन तस्वीर पर कुछ मधुमक्खियाँ भी नज़र आ रही हैं। चौथी और आखिरी तस्वीर में गिलहरी एक पतीली में कुछ पका रही है और नाच भी रही है। इसी के साथ चौबीस असबाक की किताब Aas Pass का सातवां सबक बिन बोले बात यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन, तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.